Hello friends, welcome to my channel My Unique Academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Kamla Markandeya के बारे में, देखेंगे इंग्लिश लिटरेचर में इनका क्या योगदान है और इनके बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी तो हमें नहीं मिलती है, लेकिन हम इनकी कुछ रचनाओं के बारे में और इनके जीवन परिचय के बारे में थोड़ा बहुत जो भी जानकारी मिलती है उसको पढ़ेंगे। Kamla Markandeya को आप देख सकते हैं यहाँ पर। अब हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं, ज़्यादा जानकारी मैंने बताया है कि नहीं है, तो ये छोटी सी वीडियो होगी। Kamla Markandeya was born in an upper middle class Deshastha Madhava Brahmin family in 1924 at Mysore. Kamla Markandeya was born, Kamla Markandeya का जन्म हुआ था in an upper middle class, उच्च मध्यम वर्गीय देशस्थ माधवा ब्राह्मण फैमिली, देशस्थ माधवा ब्राह्मण परिवार में, इन 1924, 1924 में, एट मैसूर, मैसूर में। तो इनकी जो, इनका जो कुल था या हम कह सकते हैं इनकी जो फैमिली थी, उस फैमिली को हम लोग जानते थे देशस्थ माधवा ब्राह्मण फैमिली। तो वहीं पर उसी फैमिली में इनका जन्म 1924 में मैसूर में हुआ था। और अगर पूछे भाई क्लास कैसी थी इनकी, तो ये उच्च मध्यम वर्गीय परिवार से संबंधित थे, संबंधित थी। Her original name was Kamla Purnia. इनका जो वास्तविक नाम था वो था कमला पूर्णिया। शी पार्टिसिपेटेड, इन्होंने भाग लिया, in the freedom of struggle, in the freedom struggle, स्वतंत्रता संघर्ष में, स्वतंत्रता संघर्ष में इन्होंने, अ, भाग लिया, मतलब उसमें योगदान दिया। Markandeya was a graduate of Madras University. इन्होंने मद्रास यूनिवर्सिटी से स्नातक किया, स्नातक graduation. She was fluent in Kannada and Marathi. She was fluent, fluent का मतलब होता है तेज़ होना, प्रखर होना, तो तेज़ थी इन कन्नड़ एंड मराठी, कन्नड़ और मराठी भाषा में। कहने का मतलब ये है इनको कन्नड़ और मराठी भाषा भी अच्छे से आती थी। जैसे फ्लुएंट इंग्लिश आप नहीं बोलते, बहुत तेज़ इंग्लिश बोलना, अच्छी इंग्लिश बोलना, ऐसे यहाँ पर है कि ये कन्नड़ और मराठी लैंग्वेज बहुत अच्छे से बोल लेती थी, समझ भी लेती थी। She went to England after 1947। She went, वो गई, to England, England after 1947, 1947 के बाद, एंड और सेटल्ड दियर, वहीं पे रह गई, सेटल हो गई मतलब बस गई वहीं पे।
She continued her work as a journalist in a solicitor's office and married John Taylor. She continued, उन्होंने जारी रखा, हर वर्क अपना काम, she continued उन्होंने जारी रखा, हर वर्क अपना काम, एज अ जर्नलिस्ट एक पत्रकार के रूप में, इन ए सॉलिसिटर्स ऑफिस वकील के ऑफिस में। सॉलिसिटर्स का मतलब एडवोकेट या वकील कह सकते हैं। तो वहाँ के ऑफिस में भी इन्होंने अपना पत्रकारिता का कार्य जारी रखा। एंड मैरिड और शादी कर ली जॉन टेलर, जॉन टेलर से, जॉन टेलर से शादी इनकी हुई। She lived an intensely private life in England. She lived an intensely private life. Intensely private, देखिए इंटेंस मीन्स होता है इच्छा, तो उसी से बना इंटेंसली, और प्राइवेट का मतलब निजी, लाइफ मतलब जीवन। तो इन्होंने अपना निजी जीवन इंग्लैंड में व्यतीत किया। शी लिव्ड, इन्होंने व्यतीत किया, एन इंटेंसली प्राइवेट लाइफ, अपना ऐच्छिक निजी जीवन इन इंग्लैंड, इंग्लैंड में। Travelling to India only occasionally, और कभी कभार, अकेजनली का मतलब होता है कभी कभार, इंडिया भी ये ट्रेवल कर लेती थी, मतलब आ जाती थी। ज़्यादातर इन्होंने अपना निजी जीवन, अ, इंग्लैंड में व्यतीत किया, लेकिन कभी कभार इंडिया में भी आ जाती थी। She was well known for writing about culture clash between Indian urban and rural societies. इसको समझिए, she was well known, ये जानी जाती थी यानी प्रसिद्ध थी, फॉर राइटिंग लिखने के लिए, अबाउट के बारे में, कल्चर संस्कृति के बारे में, क्लैश संघर्ष, बिटवीन के बीच, Indian urban and rural societies भारतीय शहरी और ग्रामीण समाज के बारे में। अब यहाँ देखिए ये लाइन समझिए, Indian urban and rural societies, societies का मतलब होता है भारतीय शहरी समाज और भारतीय ग्रामीण समाज के बीच जो कल्चर क्लैश था, सांस्कृतिक संघर्ष था, बिटवीन का मतलब बीच में, कल्चर क्लैश का मतलब सांस्कृतिक संघर्ष, किसके किसके बीच में, Indian urban and rural societies, भारतीय शहरी समाज और भारतीय ग्रामीण समाज के बीच जो सांस्कृतिक संघर्ष था उस पर लिखने के लिए, यानी कि उस पर ही अपनी रचनाएं लिखती थी और इस कारण ये प्रसिद्ध थी। तो ये आपको लाइन समझ में आ गई।
She is one of the most important Indian novelist. She is one of the most important Indian novelist. Writing in English, English में लिखने वाले सर्वाधिक प्रसिद्ध उपन्यासकारों में से ये एक थी। शी इज़ वन, ये एक थी, one of the most important Indian novelist, महत्वपूर्ण भारतीय उपन्यासकारों में से, राइटिंग इन इंग्लिश, जो कि इंग्लिश में राइटिंग करते हैं, लिखते हैं, यानी कि कमरा, Kamla Markandeya इंग्लिश में नॉवेल लिखने वाले भारतीयों में से एक थी और वो भी इम्पोर्टेंट भारतीयों में से। She died of kidney failure, यानी इनकी किडनी में प्रॉब्लम थी और उसी कारण इनकी मृत्यु हो गई। वही चीज़ यहाँ पर लिखी, शी डाइड, इनकी मृत्यु हो गई, ऑफ किडनी फेलोर, किडनी में कोई प्रॉब्लम थी, किडनी फेल हो गई, ऑन, uh, सिक्सटीन्थ मई 2004, 16 मई को 2004 में, एट द एज ऑफ 80, 80 वर्ष की आयु में किडनी में प्रॉब्लम की वजह से इनकी डेथ हो गई, इनकी मृत्यु हुई। Markandeya's first published novel Nectar in a Sieve 1957 was best seller. Markandeya's का यानी मार्कंडेय जो थी, इनका पहला जो नॉवेल था वो कब पब्लिश हुआ था? 1954 में, और उस नॉवेल का नाम था नेक्टर इन ए सीव, और ये बेस्ट सेलर था, was best seller. Best seller का मतलब सबसे ज़्यादा बिकने वाला, बहुत ज़्यादा बिका था ये नॉवेल मार्कंडेय का। अब यहाँ पर कुछ और इनके नॉवेल्स दिए गए हैं और रचनाएं दी हैं। हर अदर नॉवेल्स इंक्लूड, ये इनकी कुछ रचनाएं हैं, इसके बारे में एक बार देख लेते हैं। Some Inner Fury 1955, A Silence of Desire 1960, Possession 1963, A Handful of Rice 1966, The Cofferdams 1969, The Nowhere Man 1972, Two Virgins 1973, The Golden Honeycomb 1977 and The Pleasure of City 1982. His last novel Bombay Tiger was published posthumously 2008 by her daughter Kim Oliver. इनका जो अंतिम नॉवेल था उसका नाम क्या था, ये याद रखना, फर्स्ट और अंतिम याद रखना। फर्स्ट जो है नेक्टर इन सीव और जो लास्ट है उसका नाम था बॉम्बे टाइगर, और ये 2008 में पब्लिश हुआ इनकी मृत्यु के बाद, क्योंकि इनकी मृत्यु तो 2004 में हो गई थी। तो पोस्टह्यूमसली का मतलब होता है मृत्यु के बाद, मृत्यु उपरांत। और किसके द्वारा पब्लिश किया गया? इनकी बेटी थी किम ओलिवर, तो इनके द्वारा पब्लिश किया गया। तो Kamla Markandeya के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती, इतना था मैंने आपको लिखा दिया। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और अगर वीडियो पसंद आ रही तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।